कई बार लोग पूछते हैं कि ये जो आपने सिम्टम्स बताए, ये जो कि सीने में दर्द हो सकता है, सांस फूल सकती है और स्वेटिंग हो सकती है, और ये अलग-अलग भी हो सकते हैं। अगर सारे एक साथ हैं तब तो हमें लगभग पक्का रहता है कि ये heart की तकलीफ़ है, ये हार्ट अटैक है या अनस्टेबल एंजाइना है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इस एरिया में भारीपन है, डिस्कम्फर्ट है, काफ़ी है, अब वो और क्या हो सकता है? बहुत ही कॉमन चीज़ है कि वो सिंपल गैस या एसिडिटी की वजह से हो सकता है। लेकिन जिनको गैस एसिडिटी बार बार होती है उनको पता होता है कि गैस और एसिडिटी का अनुभव कैसा होता है। हार्ट अटैक मोस्टली उससे बहुत ही डिफरेंट काइंड ऑफ सिम्टम्स देगा। अगर किसी को पहले गैस एसिडिटी नहीं होती और अचानक गैस एसिडिटी हो रही है तो भी ये सोचना चाहिए कि ये हार्ट अटैक हो सकता है और उनको अब जाकर अपनी ईसीजी करानी चाहिए और डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। वो अगर गैस एसिडिटी ही थी तो भी अच्छा है, आपकी डायग्नोसिस हो गई, आपका उसका इलाज हो गया और हार्ट अटैक की संभावना है कि नहीं उसके लिए आपकी जांच पड़ताल भी साथ-साथ हो गई। लेकिन अगर आप ये डिसीजन लेके चलेंगे, जो एक बहुत ही कॉमन मिस्टेक होती है कि गैस की दवा खा ली, घंटे दो घंटे चार घंटे इंतज़ार किया या रात भर इंतज़ार कर लिया, चूँकि दर्द बहुत अधिक नहीं था इसलिए उनको ये लगा कि ये हार्ट अटैक होने की संभावना कम है। तो दर्द का, दर्द की सीवियरिटी ये डिसाइड नहीं करती है कि ये हार्ट अटैक हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो अगर आपको लग रहा है कि मुझे गैस एसिडिटी हो गई मगर बार बार ऐसे पहले नहीं होता था, आज ही हो रही है, तो भी, या कोई मुझे मस्कुलर पेन हो रहा है, मैंने कुछ ऐसा किया तो नहीं था लेकिन मुझे लग रहा है ठंड लग गई, ये भी बड़े कॉमनली लोग बोलते हैं कि मुझे ठंड लग रही, ठंड लग गई इसलिए यहाँ पर मुझे दर्द और भारीपन हो गया, और वो काफ़ी कीमती समय उससे बर्बाद हो जाता है, जिससे कि heart में डैमेज काफ़ी बढ़ जाता है। फिर अगर एंजियोग्राफी करके नली खोल भी दी जाए तो कई बार वो डैमेज्ड एरिया रिवाइव नहीं हो पाता है, तो फिर उसके, उसकी वजह से व्यक्ति को सांस फूलती रहती है, उसको थकान होती रहती है, उसका heart काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। तो इसलिए इन लक्षणों को पहचानें और ऐसा कोई भी लक्षण दिखे आपको, एसिडिटी लग रही हो, मस्कुलर पेन लग रहा हो, एंग्जाइटी की सोच आ रही हो, ये डॉक्टर को डिसाइड करने दें। कम से कम अपना ईसीजी और कार्डियक वर्कअप, कार्डियक चेकअप, अपने रिस्क फैक्टर की इवैल्यूएशन, ये सारी चीज़ें ज़रूर करें और साथ में अपनी डाइट और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन को भी उनसे समझने की कोशिश करें। अगर by the grace of God वो हार्ट अटैक उस बार नहीं है तो इससे आप अपनी और दूसरों की भी मदद कर सकेंगे। धन्यवाद। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हम रखें आपका ख्याल।